क्यों हम सोचे कि ज़िंदगी में क्या होगा, क्यों हम ये सोचे कि हर पल बुरा होगा, बढ़ते रहें बस अपने मंजिलों की ओर, हमें कुछ मिले या न मिले कम से कम तजुर्बा तो नया होगा। Welcome to our channel Excel English Zone. एक बार पुनः one second you all are welcome to our channel Excel English Zone. एक बार फिर से एक्सेल English Zone पे तमाम विद्यार्थीगण एवं जो भी अभिभावकगण इस वीडियो लेक्चर को सुन और देख रहे हैं उनका हार्दिक अभिनंदन। आज हम लोग पार्ट 17 के साथ उपस्थित हो चुके हैं। रेनबो 2 में निर्धारित The Soldier कविता है। The Soldier क्या है, एक पोएट्री है जो कि चैप्टर नंबर 6 है। उससे आज हम लोग टॉप 14 क्वेश्चन करने वाले हैं। यह वीडियो लेक्चर जी हाँ इंटरमीडिएट के ट्वेल्थ क्लास के बच्चे के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। वो आर्ट्स हो, साइंस हो या कॉमर्स हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बिल्कुल बोर्ड मॉडल क्वेश्चन होने वाला है, इसलिए ध्यान देकर पढ़ाई करने की आवश्यकता है। डरना नहीं है कि कब क्या होने वाला है। So guys, without wasting our time, we start with the question number first. Who has composed the poem The Soldier? यानी कि The Soldier कविता किसने लिखा है? आपको ध्यान देना है यहाँ पे The Soldier कविता किसने लिखा है। यहाँ पर लास्ट में ये अपोस्ट्रोफी एस नहीं होगा। The Soldier कविता किसने लिखा है? तो जी हाँ, The Soldier जो पोएम है इसके राइटर कौन है? Option A Walter de la Mare, option B Rudyard Kipling, option C T S Eliot, option D Rupert Brooke. So guys आपको यहाँ पे राइट आंसर चूज करना है। So it's right answer is option number D Rupert Brooke. जी हाँ, रूपर्ट ब्रूक इंग्लैंड के एक सच्चे देशभक्त हैं जिन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वार में भाग लिया था और उन्होंने ही ये कविता रचा है, लिखा है। Question number 2, Rupert Brooke was born in dash, यानी कि रूपर्ट ब्रूक जो थे इनका जन्म कब हुआ था? तो आपको बिल्कुल ऑप्शन देखना है। ऑप्शन ए 1885, 1885, ऑप्शन बी 1886, ऑप्शन सी 1887, ऑप्शन डी 1888। So guys it's right answer is option number C 1887 में इनका जन्म हुआ था। Next question, question number 3, Rupert Brooke was died in dash. Rupert Brooke की मृत्यु डैश में हो गई थी, यानी कि कब हुई थी? Option A 1915, option B 1916, option C 1917, option D 1918। So guys it's right answer is option number A 1915, 1915 में। जी हाँ, 1915 में रूपर्ट ब्रूक का इंतकाल हो गया था, इनकी मौत हो चुकी थी।
Next question, question number 4, Rupert Brooke is remembered as a dash, यानी कि ये किस रूप में याद किए जाते हैं? ऑप्शन ए रोमांटिक पोएट के रूप में, ऑप्शन बी मेटाफिजिकल पोएट के रूप में, option C nature poet. Nature poet उस प्रकार के कवि को बोलते हैं जो प्रकृति के चीज़ों को ज़्यादा लिखते हैं। And option number D war poet, यानी कि किस रूप में याद किया जाता है इनको? So guys option number D is the right answer. तो वार पोएट के रूप में याद किए जाते हैं जिन्होंने युद्ध के बारे में काफ़ी रचनाएं लिखा है। Next question, question number 5, Rupert Brooke inspired patriotism in the dash phase of the first world war, यानी कि प्रथम वर्ल्ड वार के किस फेज में ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए, इंस्पायर हुए, प्रेरित हुए इस युद्ध से? यानी कि ऑप्शन ए अर्ली यानी कि युद्ध के शुरुआत में, ऑप्शन बी मिडिल में यानी कि बीच में, ऑप्शन सी लेट यानी कि सबसे अंत में, option D none of this. तो आपको पता होगा कि 1915 में इनका इंतकाल हो जाता है, ये मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं यूँ कहें तो। तो 1915 में, जबकि प्रथम वर्ल्ड वार 1914 से 18 तक चला था। जाहिर सी बात है 1915 में मर गए तो कहीं से भी मिडिल में नहीं था, बिल्कुल शुरू में ही था। So guys option number A is the right answer, option number A early. Next question, question number 6, the soldiers, the soldier is a dash, यानी कि The Soldier क्या है, The Soldier क्या है, किस प्रकार की कविता है? एंड ऑक्टेव, यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा सुधार कर लेने की आवश्यकता है, आप यहाँ पर थोड़ा सा सुधार कर लेंगे। यहाँ क्वेश्चन नंबर 6 में जो सोल्जर लिखा हुआ है यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये अपोस्ट्रोफी एस नहीं होगा, ये अपोस्ट्रोफी जो दिया गया है ये नहीं होगा। The Soldier is dash, यानी कि सोल्जर जो कविता है वो किस प्रकार की कविता है? Option A an octave, octave बोलते हैं 8 लाइन की कविता को ऑक्टेव बोलते हैं। जी हाँ, 8 लाइन्स के जो पोएम्स होते हैं उसको ऑक्टेव बोलते हैं। Next option, option B a sestet, यानी कि 6 लाइन के कविता को सेस्टेट बोलते हैं। ऑप्शन सी अ सोनेट, यानी 14 लाइन की कविता को, 14 लाइन्स की जो पोएम्स होती हैं उसको सोनेट बोला जाता है। ऑप्शन डी अ लिरिक। तो आप बिल्कुल बारीकी से गिनेंगे, अटेंशन में गिनेंगे तो ये 14 लाइन की ही कविता है, तो 14 लाइन की कविता को सो-, सोनेट कहा जाता है। So guys option number C is the right answer. Now we move on the next question, question number 7, the soldier is a dash poem. Soldier किस प्रकार की कविता है? Option A symbolic, option B lyrical, option C patriotic यानी कि देशभक्ति, option D none of this. तो जाहिर सी बात है कि इस कविता में इंग्लैंड का जिक्र 6 टाइम्स हुआ है, 6 बार हुआ है। इसका मतलब है कि जो कवि है, कवि रूपर्ट ब्रूक, उसने इंग्लैंड पर काफ़ी जोर दिया है। So guys option number C is the right answer, patriotic. ये कैसी कविता है? पैट्रियोटिक है या फिर वार पोएम भी कभी-कभी ऑप्शन में आता है, तो दोनों सही हो सकता है। Question number 8, the soldier deals with dash, यानी कि जो सोल्जर कविता है उसको कैसा विवेचित किया गया था, किसका वर्णन किया गया इस सोल्जर में? ऑप्शन ए अमेरिका का, ऑप्शन बी इंडिया का, ऑप्शन सी रशिया का, ऑप्शन डी इंग्लैंड का। तो जाहिर सी बात है कि रूपर्ट ब्रोक, ब्रुक जो थे वो इंग्लैंड के थे, तो इंग्लैंड का ही जिक्र करेंगे ना। तो England is the right answer, option number D England. Next question, question number 9, the term concealed stands for dash, यानी कि एक वर्ड आया है कॉन्सील्ड, आप पूरा कविता पढ़ेंगे तो पता चलेगा। एक वर्ड आया है conceal, C O N C E A L, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉन्सील जो वर्ड आया है इसका मतलब क्या होता है। बिल्कुल आप अपने दिमाग में सोचें कि इसका सही आंसर क्या होगा, कॉन्सील का मतलब क्या होता है। यानी कि आप चौथे लाइन में देख सकते हैं, The Soldier कविता के चौथे लाइन में इसका जिक्र है। तो कॉन्सील का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए हिडन यानी कि छुपा हुआ, ऑप्शन बी डिसअपियर्ड यानी कि अंतर्ध्यान हो जाना, ऑप्शन सी एब्सेंट यानी अनुपस्थित रहना, option D none of this. तो it's right answer is option number A यानी कि हिडन होगा। कॉन्सील मतलब हिडन ही होता है या हिडन मतलब कॉन्सील, यानी दोनों का मतलब होता है छुपा हुआ। Question number 10, according to the poem यानी कि कविता के अनुसार, The Soldier कविता के अनुसार, England has given her natives her flowers dash, यानी कि कविता के अनुसार इंग्लैंड ने फूल किस लिए दिया है अपने यहाँ के लोगों को? तो किस लिए फूल दिया है? टू वर्शिप, पूजा करने के लिए, टू लव, प्यार करने के लिए, टू, टू कन्वे यानी कि ऑप्शन सी में टू कन्वे यानी कि सूचना पहुंचाने के लिए, ऑप्शन डी टू प्रे यानी कि प्रार्थना करने के लिए। तो it's right answer is option number B to love, यानी कि चैप्टर आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा उसमें लिखा रहता है a dust whom England bore shaped made aware gave ons her flower to love her way to Rome. तो इसमें जिक्र है इसका to love. Next question, question number 11, the term या word richer dust stands for, यानी कि एक और वर्ड आया है इसमें रिचर डस्ट। तो रिचर डस्ट का मतलब इस कविता में क्या होगा? ऑप्शन ए द पब्लिक यानी कि पब्लिक होगा यानी लोग, option B his own family यानी कि उनका अपना परिवार, ऑप्शन सी हिज सिविलियन यानी कि उनके नागरिक, option D his own body यानी कि उनका अपना शरीर। जी हाँ, तो उन्होंने अपने शरीर को रिचर डस्ट कहा है। रूपर्ट ब्रूक ने अपने शरीर को क्या कहा है? रिचर डस्ट कहा है, जिसका मतलब होता है, जिसका मतलब होता है हिज ओन बॉडी, यानी कि option number D is the right answer, यानी कि उसने अपने बॉडी को कहा है richer dust. Question number 12, we move on the question number 12। My dear students ध्यान देंगे, क्वेश्चन नंबर 12 पे हम लोग आते हैं। 12 यहाँ से है, आप ध्यान दीजिएगा। Who describe Rupert Brooke as a handsome young man in England, यानी कि किसने रूपर्ट ब्रूक को इंग्लैंड का सबसे सुंदर, जी हाँ सबसे सुंदर कवि कहा है? तो ऑप्शन ए डब्ल्यू बी येट्स ने, ऑप्शन बी जॉन ड्राइडन ने, ऑप्शन सी लैंगलैंड ने, एंड नेक्स्ट ऑप्शन है ऑप्शन डी चौसर ने। तो it's right answer is option number A, W B Yeats ने रूपर्ट ब्रूक को इंग्लैंड का सबसे सुंदर कवि करार दिया है। Next question, question number 13, Rupert Brooke died of dash disease.
in April twenty third nineteen fifteen, यानी कि 1915 में रूपर्ट ब्रुक की मौत हो जाती है और शहीद हो जाते हैं। वो किस बीमारी के चलते होते हैं? ऐसे युद्ध स्थल में अगर कोई व्यक्ति मरता है तो उसको आमतौर पर शहीद बोला जाता है, लेकिन ये बीमारी थी तो बिल्कुल जवाब देना है कौन सी बीमारी थी। Option A TB, option B influenza, option C septicaemia, option D pneumonia. तो न्यूमोनिया पी से ही लिखा जाता है। So guys it's right answer is option number C septicaemia. याद रखेंगे, बहुत ही ज़्यादा चर्चित क्वेश्चन है। रूपर्ट ब्रुक कैसे मरे? तो सेप्टिकेमिया नामक बीमारी के चलते मरे। Next question, question number 14, what was his father, what was his father at Rugby school? यानी कि रग्बी स्कूल में उनके पिताजी क्या थे? रग्बी स्कूल में उनके पिताजी जॉब करते थे, वो क्या थे, किस पोस्ट पर थे? अ क्लर्क थे, अ हाउस मास्टर थे, अ पियोन थे, पियोन मतलब चपरासी, and option D a professor, एक प्रोफेसर थे। So guys option number B a house master is the right answer. तो समाप्त होता है ये वीडियो लेक्चर, यहीं पे क्वेश्चन का सीरीज समाप्त होता है। सो गाइज ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप सलाह और सुझाव जरूर दे कमेंट बॉक्स में, और टेलीग्राम ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने से, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने से आप इसका जितना भी हार्ड कॉपी है अलग-अलग तरीके के प्रैक्टिस सेट प्राप्त कर सकते हैं। उस टेलीग्राम को जानने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से टेलीग्राम लिखकर टेलीग्राम को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आप टेलीग्राम के सर्च बॉक्स में जाएं, यानी कि जहां से कुछ लिखा जाता है, सर्च बॉक्स में जाकर Excel English Zone सर्च करें, Excel English Zone का ग्रुप मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइज ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, लाइक करें, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो अगले वीडियो के साथ हम लोग पुनः मिलते हैं, तब तक के लिए be the best and be happy.